Export import business की सीरीज में मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में हमने बात की थी how to start import and export और documentation and process to start import and export. उसके बाद में हमने एक वीडियो बनाया था how to find out international buyer, और साथ ही साथ एक वीडियो हमने और बनाया था जिसमें बताया था कि which product in which country, किस देश में किस प्रोडक्ट की डिमांड सबसे ज़्यादा है। आज हम बात करेंगे how to get advance payment in export business. जी हाँ, ठीक सुना आपने, जब हम किसी भी प्रोडक्ट को Export करें तो किस तरह से advance payment लें, आज हम इस विषय पर बात करेंगे। और इसको समझने से पहले हमें प्रोडक्ट के नेचर को समझना बहुत ज़रूरी है। एक प्रोडक्ट के अलग-अलग नेचर हो सकते हैं, जैसे रेडी टू डिस्पैच प्रोडक्ट, वो प्रोडक्ट जो यूनिवर्सल होते हैं या मास प्रोडक्शन में बनाए जाते हैं, वो product ready to dispatch product कहलाते हैं। मतलब वो प्रोडक्ट जिसमें आपको किसी तरह का कोई कस्टमाइजेशन नहीं करना, हमेशा मास प्रोडक्शन में आपके पास प्रोडक्ट बनके तैयार है, आपको तो केवल ऑर्डर आने पर, उस ऑर्डर आने के बाद तुरंत उस प्रोडक्ट को सप्लाई करना है। दूसरा जो प्रोडक्ट है उसे हम कहते हैं मेक टू ऑर्डर प्रोडक्ट, जहां पर किसी भी प्रोडक्ट को कस्टमाइज किया जाता है, बायर की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डिजाइन किया जाता है। और थर्ड जो इसमें कैटेगरी है वो है प्रोसेस ओरिएंटेड प्रोडक्ट, मतलब किसी भी प्रोडक्ट को डिस्पैच करने से पहले बनाने का एक प्रोसेस होता है, जिस प्रोसेस को और टाइम ड्यूरेशन को आपको फॉलो करना होता है। अगर आपका प्रोडक्ट रेडी टू डिस्पैच है और मास प्रोडक्शन में आप उस प्रोडक्ट को बनाते हैं तो केवल बायर का ऑर्डर आने पर आप प्रोडक्ट को डिस्पैच करने के लिए रेडी होते हैं। तो आप जब अपने बायर को परफॉर्मा इनवॉइस इशू करेंगे तो परफॉर्मा इनवॉइस के अगेंस्ट आप 100% पेमेंट मांग सकते हैं। अब प्रश्न ये उठता है कि कोई बायर आपको 100% advance payment क्यों दे? जी हाँ, क्यों दे आपको advance payment, ये समझना बहुत जरूरी है। तो चलिए इस बात को दूसरे पहलू से सोचते हैं। मान लीजिए आप इंपोर्टर हैं और आप किसी एक्सपोर्टर से मटेरियल लेना चाहते हैं, तो जब आप एक्सपोर्टर से मटेरियल लेना चाहेंगे तो वो भी आपको बिना advance payment के मटेरियल नहीं देगा, मतलब आपको क्रेडिट पर मटेरियल नहीं देगा। इसका मतलब जब आप पेमेंट करेंगे तो आपको मटेरियल डिस्पैच होगा। ठीक उस तरह से आप जब किसी भी व्यक्ति को पेमेंट करना चाहेंगे, आप चाहेंगे कि मैं उससे Import कर लूं, तो आप क्या-क्या पहलू पर जांच करेंगे, ठीक उन्हीं पहलुओं पर वो व्यक्ति भी जांच करेगा जब वो आपको 100% advance payment देगा। दोस्तों, मेरे import export business training programme की एक वर्कशॉप में मैं अपने स्टूडेंट्स को ये बात बता रहा था कि 100% advance payment kaise le। तो बहुत सारे लोगों के मन में ये प्रश्न था कि सर हमें कोई advance payment क्यों देगा। तो उसी ट्रेनिंग प्रोग्राम में एक इंपोर्टर बैठा हुआ था, उसने कहा सर इसका जवाब मैं देता हूं। आज हमारी बहुत बड़ी मेडिकल कंपनी है, मेडिकल इक्विपमेंट्स में हम डील करते हैं और बहुत सारे नए मेडिकल इक्विपमेंट्स के लिए हम जापान की कंपनीज को जब ऑर्डर देते हैं तो जापान की कंपनीज हमसे 100% advance payment लेती हैं, तब वो हमें मटेरियल डिस्पैच करती हैं। उसको करने से पहले हम कंपनी के बारे में सारी प्रोफाइलिंग चेक कर लेते हैं। उसी ट्रेनिंग प्रोग्राम में मेरठ का एक एक्सपोर्टर बैठा हुआ था, उसने कहा बिल्कुल ठीक सर, आज हम भी जो मेरठ में यहाँ बैठ के पूरे वर्ल्ड वाइड जो Export कर रहे हैं, तो हम भी किसी बायर को बिना 100% advance payment लिए कभी भी मटेरियल डिस्पैच नहीं करते। तो आइए आज हम समझते हैं कि ऐसा क्या किया जाए कि एक बायर आपको 100% advance payment दे। दोस्तों, जब आप अपने प्रोडक्ट को Export करते हैं और आप अपने बायर से आप advance payment मांगते हैं तो आपको कुछ तैयारियां करनी होती हैं और वो छह तैयारियां कौन सी हैं इसके बारे में हम समझते हैं। सबसे पहली जो बात है, बिल्ड ट्रस्ट। सबसे पहले आपको अपने बायर के माइंड में अपनी कंपनी, अपने प्रोडक्ट, अपनी कंपनी के प्रोफाइल का ट्रस्ट बिल्ड करना होगा, तभी वो बायर आपको advance payment देगा। और ट्रस्ट बिल्ड करने का तरीका क्या है कि आपकी कंपनी की प्रोफाइल प्रॉपर बनी हुई होनी चाहिए, वो ऑनलाइन प्रेजेंस और ऑफलाइन प्रेजेंस दोनों तरह से ठीक होनी चाहिए। आपकी कंपनी की फुल फ्लैश वेबसाइट जिसमें आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज की सारी जानकारी हो, आपकी कंपनी की डिजिटल अपीयरेंस भी बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए, क्योंकि कोई बायर जब आपको advance payment देगा तो आपकी कंपनी के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन को चेक करेगा। उसके साथ साथ आपकी कंपनी का सेटअप, उस सेटअप का video, product video, company video, आपका मैन्युफैक्चरिंग अगर सेटअप है तो उसका वीडियो, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। और उसके साथ साथ बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि आपकी जो मार्केटिंग है वो प्रॉपर होनी चाहिए। आपकी डिजिटल मार्केटिंग, आपकी ऑनलाइन और ऑफलाइन प्रेजेंस मार्केटिंग की बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए। इसके बारे में हम एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम बात करेंगे मार्केटिंग के बारे में कि अगर Export आगे में करना है तो किस तरह से अपने प्रोडक्ट की मार्केटिंग करें। सेकंड जो इंपॉर्टेंट स्टेप है जिसमें आपको अपनी कंपनी को स्ट्रांग बनाना है वो है आपका प्रोफेशनल कम्युनिकेशन। आपका कम्युनिकेशन बहुत प्रोफेशनल तरीके से होना चाहिए। जैसे आप जब अपने कंज्यूमर से बात करें, अपने बायर से बात करें, तो आपके बिजनेस का प्रपोजल, आपके बिजनेस में बिजनेस का कॉन्ट्रैक्ट पूरा ठीक तरीके से डिजाइन होना चाहिए, आपके प्रोडक्ट की डिलीवरी से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन। अगर वो बायर advance payment देने से पहले किसी तरह से सैम्पलिंग की डिमांड करता है तो अगर वो पॉसिबल है तो आप उसको सैंपल भेजने का भी प्रबंध आपके पास होना चाहिए। और जो एग्जिस्टिंग बायर है उनके टेस्टिमोनियल भी इसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं, क्योंकि एक बायर का ट्रस्ट बिल्ड होता है जब वो आपके बिजनेस के प्रोफेशनल कम्युनिकेशन को देखता है। थर्ड जो इंपॉर्टेंट स्टेप है that is USP of your company और प्रोडक्ट। आपके प्रोडक्ट की यूएसपी क्या है, यूनिक सेलिंग प्रपोजिशन क्या है, जिसकी वजह से वो बायर आपके प्रोडक्ट को खरीदे और खरीदने के लिए advance payment दे। क्योंकि आज मार्केट में बहुत सारे लोग क्रेडिट पर माल देने के लिए तैयार हैं, ऐसे में वो advance payment में आपसे मटेरियल क्यों ले। और वो यूएसपी कुछ भी हो सकती है, जैसे आप जो प्रोडक्ट बनाते हैं वो ऑर्गेनिक है और बेस्ट क्वालिटी के हैं, आप जो प्रोडक्ट बनाते हैं वो बहुत ज़्यादा ड्यूरेबल है मार्केट्स के बाकी प्रोडक्ट से अगर कंपेयर किया जाए, उनकी जो गारंटी वारंटी है वो कम कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा आप ऑन साइट या ऑफ साइट सर्विस की गारंटी भी उनको देते हैं ताकि प्रोडक्ट में कोई भी कमी आए तो आफ्टर सेल सर्विस आप कैसे प्रोवाइड करते हैं। ये बड़े इंपॉर्टेंट फैक्टर हैं। And the fourth step that is competitive price with best quality. आप जानते हैं आज कंपटीशन का ज़माना है। इस ज़माने में जब एक बायर आपको कांटेक्ट करता है तो वो अकेले आपको कांटेक्ट नहीं करता, ऐसे में बहुत सारे सप्लायर्स को वो बायर कांटेक्ट करता है, इसका मतलब वो कंपेयर करता है आपके प्रोडक्ट की क्वालिटी, आपके प्रोडक्ट के प्राइसिंग, आपका प्रोफेशनलिज्म, आपका वे ऑफ कम्युनिकेशन, आपका way of delivery of product, आपके कंपनी के पूरे प्रोसेस को वो समझता है, तभी वो आपको Advance Payment देता है। इसीलिए जब आप Export करें तो अपनी कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में प्राइस और प्रोडक्ट क्वालिटी को ज़रूर कंपेयर करें। And most important step that is confidence. Confidence की जब हम बात करते हैं, जब भी कोई बायर आपको कांटेक्ट करता है तो वहां आपके और उसके बीच में बहुत दूरी है, हम लोग आपस में कई बार मिल नहीं पाते, तो ऐसे में जो आपका कॉन्फिडेंस है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है किसी भी बायर को प्रभावित करने के लिए। जैसे आपके प्रोडक्ट से रिलेटेड पूरी डिटेल, प्रोडक्ट की क्वालिटी, प्रोडक्ट की क्वांटिटी, उसके स्पेसिफिकेशन, उसकी प्राइसिंग, उसकी कॉम्पिटिटिव मार्केट में प्रेजेंस, ये जो कॉन्फिडेंस है, ये कॉन्फिडेंस जब आपका बिल्ट होता है तो उस कॉन्फिडेंस के साथ एक बायर को विश्वास होता है कि ये कंपनी एक एस्टेब्लिश कंपनी है और जिन लोगों के थ्रू मैं कम्युनिकेशन कर रहा हूँ वो मुझे सही तरीके से प्रोडक्ट डिलीवर कर पाएंगे। इस बिहाफ पर भी वो Advance Payment देने के लिए तैयार होता है। And the sixth step that is proof about your identity. आपकी कंपनी के आइडेंटिटी को प्रूफ करने के लिए आपके पास सभी तरह के डॉक्यूमेंट्स हमेशा तैयार होने चाहिए, जैसे आपका Import Export सर्टिफिकेट, आपका कंपनी रजिस्ट्रेशन, आपका RCMC registration cum membership certificate और बहुत सारे सर्टिफिकेशंस जो आपके प्रोडक्ट के लिए अनिवार्य हैं। जैसे कई कंपनीज के लिए कंपनी को आईएसओ होना ज़रूरी है, कई बार प्रोडक्ट को आईएसआई मार्का होना ज़रूरी है, या फससाई का आपका सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, या आपके द्वारा बनाए गए प्रोडक्ट के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, जिसकी वजह से एक बायर आपको Advance Payment देता है। तो ये छह स्टेप्स जब आप फॉलो करते हैं तो एक बायर के मन में आपकी कंपनी और आपके प्रोडक्ट के प्रति ट्रस्ट बिल्ड होता है और वो आपको Advance Payment देने के लिए तैयार होता है। लेकिन कई बार आपका प्रोडक्ट इस तरह का होता है जो रेडी टू डिस्पैच नहीं है, मतलब आपका प्रोडक्ट कस्टमाइज या टाइम ओरिएंटेशन प्रोसेस बेस्ड होता है। कस्टमाइज का मतलब आप किसी प्रोडक्ट को डिज़ाइन करते हैं कंज्यूमर की रिक्वायरमेंट के लिए, या कई बार ऐसा प्रोडक्ट है जो टाइम प्रोसेस को लेता है। जैसे मान लीजिए आप ऑर्गेनिक फूड से रिलेटेड कोई प्रोडक्ट बनाते हैं तो उसको डेवलप करने का जो प्रोसेस लगता है वो तो लगेगा ही, या कई बार आप कस्टमाइज प्रोडक्ट बनाते हैं तो उस केस में आप Advance Payment 20%, 25%, 30% या 50% तक मांगते हैं। उसके बाद जब आपका मटेरियल बनके तैयार होता है तो उस मटेरियल के बिहाफ पर उसके वीडियोस, उसकी, आ, उसकी फोटोग्राफ्स को शेयर करके भी आप उससे बाकी पेमेंट डिमांड कर सकते हैं। अगर वो आपका बायर आपको सेकंड फेज की पेमेंट देने से पहले किसी तरह की कोई गारंटी चाहता है तो आप बी एल के थ्रू भी पेमेंट ले सकते हैं आपकी बैलेंस, और ये भी एक सेफ एंड सिक्योर्ड मेथड होता है। बी एल मतलब bill of lading. Bill of lading का मतलब है कि आपका सारा मटेरियल तैयार हुआ, जो Advance Payment आपको रिसीव हुआ उसके अगेंस्ट आपने मटेरियल को बनाकर तैयार किया, आपने उस मटेरियल को सी एच ए के माध्यम से आपका जो पास का डिपो है, आईसीडी है, इनलैंड कंटेनर डिपो है, वहाँ तक पहुँचा दिया और जो शिपिंग कंपनी है आपने वो मटेरियल शिपिंग कंपनी को डिस्पैच कर दिया। अब शिपिंग कंपनी उस मटेरियल को कंटेनर में लोड करके भेजने के लिए तैयार है और उसका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वो कंपनी आपको प्रोवाइड करती है। इसको हम बीएल बोलते हैं, bill of leading बोलते हैं। और उस bill of leading के माध्यम से आप अपने बायर को उसकी स्कैन कॉपी भेजकर या उसका एक फ़ोटो क्लिक भेजकर बोल सकते हैं कि मैंने सारा मटेरियल डिस्पैच कर दिया है और ये कंटेनर बिल्कुल रेडी है, अब आप अगर पेमेंट करते हैं तो मैं आपको उसकी ओरिजिनल कॉपी भेज देता हूं। ध्यान रखिए, bill of leading के केस में भी जब तक आप अपने बायर को वो bill of leading की ओरिजिनल कॉपी नहीं देंगे तब तक वो कंटेनर को छुड़ा नहीं सकता, मतलब मटेरियल को रिसीव नहीं कर सकता। इसीलिए bill of leading की ओरिजिनल कॉपी नहीं, उसका फोटोग्राफ, उसका क्लिक या उसके स्कैन कॉपी भेजते हैं और जैसे ही आपकी पेमेंट कंफर्म होती है आप उसको ओरिजिनल कॉपी डिस्पैच कर देते हैं। ये भी 100% advance ही है क्योंकि आपके मटेरियल को डिस्पैच करने से पहले ही आपने पेमेंट को रिसीव कर लिया। ध्यान रखिए, आप advance payment and payment against BL भी अगर लेते हैं तो वो भी एक तरह का 100% advance है। फ्रेंड्स, Import Export से रिलेटेड आपके मन में अगर कोई भी प्रश्न है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में लिखें और साथ साथ ये तीन वीडियोस जो मैंने आपको बताई हैं कि documentation प्रोसेस सिस्टम क्या है Import Export शुरू करने का, how to find out international buyer और कौन सा प्रोडक्ट किस Country में बिकता है, ये तीनों वीडियोस आप जरूर देखें। नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपका buyer payment 100% advance देने के लिए तैयार नहीं है तो कौन से ऐसे पांच मेथड हैं जिनको आप फॉलो करके अपनी पेमेंट को सिक्योर कर सकते हैं और आसानी से Export कर सकते हैं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।